नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, मेरे हाथ में ये beatxp का मार्व स्मार्ट वॉच। तो आज के इस वीडियो में मैं इसके सारे फीचर्स और सेटिंग आपको बताने वाला हूँ। साथ ही साथ फ्रेंड्स, आपको ब्लूटूथ से कनेक्ट करके भी बताऊंगा कि आप कॉलिंग फीचर का यूज कैसे कर सकते हैं, एआई वॉइस का यूज कैसे कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो जैसे हम बॉक्स को ओपन करते हैं फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का जो ये स्मार्ट वॉच है आपको दिख जाता है। ठीक है, तो चलिए इसको बाहर निकालते हैं और साइड में रखते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में हमको क्या क्या मिलता है। तो उसके नीचे फ्रेंड्स हमको ये चार्जर मिल जाता है जो आसानी से आपके स्मार्ट वॉच को चार्ज कर देगा। तो इसको चलिए यहाँ से निकाल लेते हैं और देखते हैं कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप इसको चार्ज कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और बॉक्स में हमको फ्रेंड्स मिल जाता है यहाँ पे एक लिफाफा जिसमें हमको यहाँ पे मिल जाता है कुछ पेपर्स हैं। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन से पेपर्स हमको यहाँ पे मिलते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स ये वारंटी कार्ड आपको मिल जाता है। ठीक है, उसके बाद ये स्टिकर्स मिल जाते हैं beatxp के तरफ से, और यहाँ पे हमको एक कूपन मिला है। और ये फ्रेंड्स यहाँ से आप यूज़र मैनुअल पढ़ सकते हैं, क्यूआर कोड को स्कैन करके, और ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमको अपने यहाँ पे मिल जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको साइड में रखते हैं। अब फ्रेंड्स फाइनली बात करते हैं अपने स्मार्ट वॉच के बारे में। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये बटन मिल जाता है जो बैक जाने के लिए आपको काम में आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पे फ्रेंड्स हमको चार्जिंग पॉइंट मिल जाती है। यहाँ पे नॉइस कैंसलेशन के लिए हमको, क्योंकि ये ब्लूटूथ कॉलिंग ये स्मार्ट वॉच है तो यहाँ पे नॉइस के लिए आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपका माइक भी मिल जाता है। ठीक है, और फिर तो यहाँ पे स्पीकर आपको मिल जाता है। डिस्प्ले की बात करें तो काफ़ी अच्छा डिस्प्ले हमको यहाँ पे मिल जाता है। स्ट्रिप की बात करें तो फ्रेंड्स स्ट्रिप की क्वालिटी भी अच्छी खासी आपको मिल जाती है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे beatxp आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स स्मार्ट वॉच देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब देखते हैं यहाँ पे इसको ऑन करके कि कैसे वर्क कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये फ्रेंड्स ऑन हो गया और यहाँ पे beatxp लिख के आ गया है। तो कुछ इस तरीके से ये ऑन होता है। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अभी ये जो यहाँ पे टाइम शो कर रहा है। ठीक है, यहाँ से वॉलपेपर भी आप चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। ठीक है फ्रेंड्स, वॉलपेपर आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाता है। इस इधर से आप चेक कर सकते हैं कि आपने क्या क्या यूज़ किया है रिसेंट में। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ से फीचर्स आपको सारे मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे आपको स्पॉट कॉल का, sleep monitoring, H R heart rate monitoring का, यहाँ पे बीपी का। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सारे फीचर्स जो है आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो चलिए और देखते हैं कि और कौन कौन से फीचर्स आपको मिल जाते हैं। वेदर का भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, एआई वॉइस मिल जाता है, शटर मिल जाता है। तो ऐप से कनेक्ट करने के बाद ये सारे फीचर्स वर्क करेंगे लेंगे। ऊपर से अगर आप खींचते हैं तो यहाँ पे आपको ब्राइटनेस कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से आप ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हैं, घटा बढ़ा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे सेटिंग मिल जाती है। डिस्प्ले सेटिंग में आप तो यहाँ पे ब्राइटनेस कंट्रोल, ऑटो लॉक को यहाँ पे आप 30 सेकंड तक कर सकते हैं, 25 से 30 सेकंड तक। ठीक है, उसके बाद वॉच फेस मिल जाता है आपको यहाँ पे। और यहाँ पे मीनू व्यू का मिल जाता है, तो यहाँ पे ग्रिड व्यू में आप कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से जो है आपकी फंक्शंस यहाँ पे खुलेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो डिस्प्ले सेटिंग में फ्रेंड्स आपको इतना ही सब कुछ मिलता है। उसके बाद यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब मिल जाता है। यहाँ पे आपको लो पावर हाई पावर का जो ऑप्शन है, बैटरी कम यहाँ पे यूज होगा, इसको ऑन कर दीजिएगा तो ठीक है। उसके बाद उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे फ़ोन का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप इसको ऑन करके डायरेक्टली ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और कॉलिंग फीचर का यूज कर पाएंगे, ठीक है। डायरेक्टली अगर आप ब्लूटूथ से कनेक्ट कीजिएगा तो सिर्फ कॉलिंग फीचर का यूज़ कर पाइएगा आप। उसके बाद यहाँ पे फ़ोन रीसेट हो जाएगा। फ़ोन रीसेट का मतलब ये होता है कि जो आपकी कॉल हिस्ट्री यहाँ पे शो करेगी, जो आप जितने नंबर पे कॉल किए होंगे सब शो करेगी। तो यहाँ पे फ़ोन रीसेट कर दीजिएगा तो फ़ोन की जो हिस्ट्री है वो रीसेट हो जाएगी, हट जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। और कनेक्शन भी आपका यहाँ पे कट जाएगा। उसके बाद रिंग वाइब्रेट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, सिस्टम का यहाँ पे मिल जाता है, तो रीसेट कर सकते हैं, पावर ऑफ ऑन कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है फ्रेंड्स। रिंग वाइब्रेट पे आप रिंगिंग वाइब्रेट एंड रिंगिंग, ठीक है, और केवल वाइब्रेट, तीन ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद अबाउट यहाँ पे आपको मिल जाता है, यहाँ पे वर्जन देख सकते हैं और यहाँ पे क्यूआर कोड। तो वर्जन में आप देख सकते हैं ये वाला वर्जन है मेरा, मार्व न्यू कॉल का जो ऑप्शन यहाँ पे नीचे शो कर रहा है आप देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे क्यूआर कोड मिल जाता है आपको डाउनलोड करने के लिए, तो स्कैन करके आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसको कॉल की ऑप्शन को ऑन करके और कॉल से कनेक्ट करके इसको एक बार चेक करते हैं कि कॉल लग रहा है कि नहीं लग रहा है, सही से स्पीकर इसके वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो हमने यहाँ पे कॉलिंग का जो फीचर है वो ऑन कर दिया है, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसको काटते हैं, यहाँ से बैक जाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हम कॉलिंग को ऑन करेंगे यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे अभी कनेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो ब्लूटूथ को ऑन करेंगे, यहाँ से ब्लूटूथ को ऑन करते हैं अपने फ़ोन का। तो जैसे ही हम स्कैन स्टार्ट करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए जो हमारा दोनों दो तरह के यहाँ पे शो हो रहे हैं ऑप्शन। तो ये एक तो ऐप से कनेक्ट होगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिख के आ रहा है ऐप नीडेड, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इसको कनेक्ट करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। इसको कनेक्ट मत कीजिएगा, कनेक्ट करेंगे तो कॉलिंग फीचर यूज नहीं कर पाएंगे। इसको अगर आप कनेक्ट करते हैं, यहाँ पे देखिए कॉल का जो ऑप्शन आ रहा है उसको आप अपेयर करेंगे तो यहाँ पे कॉल फीचर का यूज कर पाएंगे। यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करके और कॉल का और ऑडियो का दोनों का ऑप्शन ऑन रखिएगा, तभी यहाँ से जो है आपका साउंड भी आएगा और कॉल का भी यूज़ कर पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए इसको चेक करते हैं कि हम कॉल का यूज़ कर पाते हैं कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अब खुलने लग गया है, अब आसानी से यहाँ पे खुल रहा है। यहाँ पे आप रिसेंट कॉल चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है आप यहाँ पे डायल पैड को भी यूज़ कर पाएंगे, कॉन्टैक्ट को भी यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट जब आपने ऐप से सेव कीजिएगा, यहाँ पे देखिए इन ऐप कॉन्टैक्ट का जो है, तो ऐप से जब सेव कीजिएगा तब यहाँ पे शो करेगा। डायल पैड में हम अगर यहाँ पे वन टू थ्री पे कॉल करते हैं तो यहाँ पे कॉल ही आपके स्मार्ट वॉच में भी लग जाएगी। तो इस तरीके से आप
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल।
यहाँ पे आप कॉल को काट भी सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपकी कॉल हिस्ट्री शो करेगी, ठीक है। तो इसी के लिए मैं बता रहा था, वहाँ से रीसेट जाके कर दीजिएगा तो यहाँ पे कॉल हिस्ट्री आपकी ख़त्म हो जाएगी। कितने लोगों का एक क्वेश्चन रहता है कि कॉल हिस्ट्री को कैसे हटाएं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप कॉलिंग फीचर का आसानी से यूज़ कर पाएंगे।
ठीक है फ्रेंड्स, और आप यहाँ पे एआई वॉइस का भी यूज़ कर पाएंगे आसानी से। यहाँ पे एआई वॉइस पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो आपका जो है गूगल असिस्टेंट यहाँ पे खुल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप कुछ भी इसको बोल सकते हैं और कुछ भी करवा सकते हैं। अगर आप इसको बोलेंगे कि कॉल करो, कॉल करो, तो यहाँ पे बोल रहा है आप किसको कॉल करना चाहते हैं। तो आप अगर नाम रखिएगा इनको कॉल करो तो कॉल भी लग जाएगा, यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है फ्रेंड्स, आएंगे तो अगले वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कि आपको ऐप से कैसे कनेक्ट करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।